हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Saurabh. आज की वीडियो में आपको चार ऐसे बेहतरीन उबटन के बारे में बताने वाला हूं जिन्हें आप अपनी त्वचा के मुताबिक लगाकर अपने चेहरे को और भी ज्यादा खूबसूरत बना सकते हैं। और साथ ही इन उबटन को बनाने का आसान तरीका भी हम आपको आज की वीडियो में बताने वाले हैं। किसी भी तरह की चीज को Skincare में शामिल करने से पहले अपनी त्वचा के प्रकार को ध्यान में रखना बहुत जरूरी है ताकि उस उबटन से आपको भरपूर फायदा मिल सके। जहाँ तक उबटन की बात है तो इसे आप सिर्फ चेहरे पर ही नहीं बल्कि आप इसे अपने पूरे शरीर पर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आइए आज की वीडियो में हम आपको बताते हैं कि किस तरह की त्वचा पर कैसा उबटन लगाना चाहिए और उसे बनाने का तरीका क्या है। नंबर वन, रूखी त्वचा। अगर आपकी त्वचा रूखी है तो आप बेसन, हल्दी और चंदन का उबटन बना सकते हैं। उबटन बनाने और लगाने का तरीका, सबसे पहले एक कटोरी में एक चम्मच बेसन, एक चौथाई से भी कम चम्मच हल्दी पाउडर और आधी चम्मच चंदन पाउडर मिलाएं। फिर उसमें उतना ही दूध डालें जिससे उबटन गाढ़ा पेस्ट बन जाए। अब इस पेस्ट को अपनी त्वचा पर लगाएं और जब यह सूख जाए तो आप इसे हल्के हल्के हाथों से मलते हुए उतार दें। फिर साफ पानी से त्वचा को धो लें। यह उबटन रूखी त्वचा को मॉइस्चराइज करने में मदद करता है। नंबर टू, तेलीय त्वचा। अगर आपकी त्वचा तेलीय है तो संतरे के छिलके का पाउडर और शहद का उबटन आपके लिए बहुत फायदेमंद होगा। उबटन बनाने और लगाने का तरीका, सबसे पहले एक कटोरी में आवश्यकता अनुसार संतरे के छिलके का पाउडर और शहद मिलाकर एक गाढ़ा पेस्ट तैयार कर लें। अब इस उबटन को आप अपनी त्वचा पर लगाएं और जब ये सूख जाए तो त्वचा को साफ पानी से धोकर साफ कर लें। यह उबटन त्वचा के अतिरिक्त तेलीय प्रभाव से राहत दिलाकर मुहासों से बचाए रखने में भी काफी मदद कर सकता है। नंबर थ्री, मिश्रित त्वचा। अगर आपकी त्वचा मिश्रित है तो आप मसूर की दाल से बने उबटन का इस्तेमाल कर सकते हैं। उबटन बनाने का तरीका, दो बड़ी चम्मच मसूर की दाल को रात भर पानी में भिगोकर छोड़ दें। फिर अगली सुबह दाल को पानी से अलग करके पीस लें। इसके बाद दाल को एक कटोरी में आधा कप दूध और बादाम के तेल की कुछ बूंदों के साथ मिलाएं। अब इसे अपनी त्वचा पर लगाएं और जब यह सूख जाए तो इसे ठंडे पानी से धो लें। यह त्वचा को गहराई से साफ करने के साथ साथ दाग धब्बों से भी छुटकारा दिला सकता है। नंबर फोर, सामान्य त्वचा। अगर आपकी त्वचा सामान्य है तो आप मुल्तानी मिट्टी और जैतून के तेल का उबटन बना सकते हैं। उबटन बनाने और लगाने का तरीका, सबसे पहले एक कटोरी में आवश्यकता अनुसार मुल्तानी मिट्टी में थोड़ा जैतून का तेल और गुलाब जल मिलाकर एक गाढ़ा पेस्ट बना लें। अब इसे त्वचा पर लगाएं और जब यह सूख जाए तो त्वचा को गुनगुने पानी से धो लें। इससे न केवल त्वचा से मृत कोशिका को हटाने में मदद मिलेगी बल्कि चेहरे पर भी चमक आ जाएगी और समय से पहले उभरने वाली बढ़ती उम्र के प्रभाव से भी छुटकारा मिल सकता है। सो गाइस, ये थे चार ऐसे उबटन जिन्हें आप अपनी त्वचा के मुताबिक लगाकर अपने चेहरे को और भी ज्यादा सुंदर बना सकते हैं। सो गाइस, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक और अगर आप चैनल पर पहली बार आ रहे हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना। जय हिंद, जय भारत।